पुनः एक बार फिर से बेटा आप सबका SSG GURUKUL के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत। आप सब लोग बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं और हम बहुत अच्छे से आपको प्रीवियस ईयर में संबंधित जितने भी प्रकार के प्रश्न पेपर में बने हैं उन प्रश्नों से जोड़ करके पढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। हम अपनी नई श्रृंखला में आप लोगों को बाल विकास के अंतर्गत जो शारीरिक और मानसिक और संवेगात्मक विकास के अंतर्गत इन अवस्थाओं से संबंधित कोई भी जो प्रश्न बने हैं उन प्रश्नों के बारे में मैं आपको बताऊंगा और क्या नए प्रश्न बन सकते हैं उनके बारे में भी मैं आपसे चर्चा करूंगा। आपको करना क्या है, फिर वही काम करना है जो मैंने आपसे पहले बोला है। आपको कॉपी पेन अपने हाथ में रखना है और मेरी बात को सिर्फ सुनना है और जहां आपको समझ में आए वहां पर लिख लेना है और जहां पर कोई चीज़ आपको कंफ्यूज करे पूछ लेना है। ठीक है ना बेटा? तो शुरू करते हैं। आज की क्लास में हम बाल विकास के अंतर्गत बालक की शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक विकास की चर्चा करेंगे अवस्थाओं के अनुसार। बहुत ज्यादा डीप में नहीं चलेंगे, उतना पढ़ेंगे जितना UPTET के प्राइमरी में आता है। ठीक है ना? घोल के नहीं पीना है, इतना अंदर तक चले जाना जो पूछा ही नहीं जाना है, उतना पढ़ना है जो पूछा जाना है, जो प्राइमरी के सिलेबस में है। क्योंकि मैं जो क्लास इस समय पढ़ा रहा हूं वो आपको प्राइमरी लेवल के पेपर की पढ़ा रहा हूं, जो आने वाले कुछ दिनों में आप लोगों को खुशखबरी के रूप में मिलेगी भी। जैसा मुझे सुनने में आ रहा है 2023 के प्रारंभ में shikshak bharti परीक्षा हो सकती है। तो अगर मैं जल्दी बोलता नहीं हूँ ऐसे आके यूट्यूब पर, लेकिन अगर मैंने बोला है अर्थात कहीं ना कहीं मैंने सुना है, मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे अंदर से फील आ रहा है कि परीक्षा हो जाएगी। और मैं तो क्लास में अक्सर कहता हूँ, मैं ऑफलाइन जो भी मैं ऑनलाइन क्लास पढ़ाता हूँ, ऑफलाइन क्लास पढ़ाता हूँ, सब में कहता हूँ कि होली इस बार बहुत अच्छी आप लोगों की होंगी। तो अगर मैं बार बार कह रहा हूँ होली बहुत अच्छी होंगी तो कोई ना कोई बात होगी। ठीक है ना? देखो बेटा, शारीरिक विकास की बात करेंगे, मानसिक विकास की बात करेंगे और संवेगात्मक विकास की बात करेंगे। तीनों बातों से सिर्फ सुनेंगे बस। शुरू करते हैं शारीरिक विकास। बालक के जन्म लेने से लेकर किशोरा अवस्था तक बालक का जो शारीरिक विकास होता है वो होता रहता है। ठीक है ना? बढ़ता है, कुछ समय के लिए थोड़ा सा रुकता है और फिर बढ़ता है। प्रक्रिया है जीवन की। ठीक है ना? लेकिन ये जो शारीरिक विकास बढ़ता है, कुछ समय के लिए रुकता है और फिर बढ़ता है, इसका क्या कारण है जानेंगे, सुनिएगा। सबसे पहले शारीरिक विकास से, शारीरिक विकास का मतलब मैंने अभी आपको बताया मात्रात्मक विकास, याद है ना? वृद्धि, अभिवृद्धि, मापा तौला जा सकता है। जैसे यहां से शुरू हो गए शैशवावस्था से, और हम बात कर रहे हैं शारीरिक विकास की।
सबसे पहले मस्तिष्क का भार UPTET के पेपर में पूछा गया, तो हम आपको बता दें शैशवावस्था के बच्चों के जो मस्तिष्क का भार होता है वो 350 केजी होता है। केजी नहीं होता है, ग्राम होता है। केजी निकल ही गया भाई साहब, क्या कहोगे? 350 ग्राम होता है। केजी में लिख मत लेना, क्या होता है बेटा? 350 ग्राम होता है। इसी क्वेश्चन को लेकर आते हैं, अभी हम शैशवावस्था की बेटा बात कर रहे हैं, ठीक है ना, शैशवावस्था की बात कर रहे हैं। अब शैशवावस्था के बाद निकल के हम आ जाते हैं बाल्यावस्था में। बाल्यावस्था में मस्तिष्क के भार को मापा तौला नहीं जा सकता है। जबकि फिर आ जाओ किशोरावस्था में 1200 से 1380 ग्राम होता है। अर्थात शारीरिक विकास से इन तीनों अवस्थाओं से अगर मस्तिष्क के भार से क्वेश्चन पूछेगा तो 350 ग्राम शैशवावस्था, ठीक है ना बेटा। बाल्यावस्था में मापा तौला नहीं जा सकता है और किशोरावस्था में 1200 से 1380 ग्राम, कंफर्म बेटा। दूसरा सुनो, दांतों की संख्या शैशवावस्था में 20, बाल्यावस्था में 27 से 28 और किशोरावस्था में 32, ठीक है ना बेटा, समझ रहे हो इतनी बात, कोई कंफ्यूजन? फिर आ जाओ, यदि हम हड्डियों की संख्या पूछे तो 270 शैशवावस्था, 350 बाल्यावस्था और किशोरावस्था 206। तीन क्वेश्चन बन गए, बन गए कि नहीं बन गए बेटा बोलो, हाँ या ना? जन्म के समय बालक का भार होता है 3 केजी, पौंड में होता है लड़कों का 7.15 पौंड और लड़कियों का होता है 7.13 पौंड। और फिर जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है भार का आकलन नहीं किया जाता है, जन्म के समय किया जाता है बस, फिर जैसा जिसका वेट जैसा जिसका भार हो जाए, ठीक है ना बेटा। शारीरिक विकास था। ये वो क्वेश्चन थे जो UPTET के पेपर में बने हैं। सिर्फ बना कौन सा है, मस्तिष्क का भार कितना है, कौन सा बन सकता वो मैंने बता दिया, बैक करके सुन लीजिएगा, ठीक है ना बेटा। कोई कंफ्यूजन होगा तुरंत पूछ लेना। और ये भी कहा जाता है शारीरिक विकास शैशवावस्था में तीव्र होता है, बाल्यावस्था में बच्चों का मानसिक विकास पे थोड़ा असर पड़ता है, संवेगात्मक रूप से पड़ता है, समझिएगा। और बच्चा खेलने में मन लगाने लगता है, खेलने कूदने लगता है। कुछ समय के लिए कहा जाता है शारीरिक विकास जो है कुछ समय के लिए थोड़ा सा रुका हुआ प्रतीत होता है, लेकिन फिर जैसे ही बच्चा किशोरावस्था में प्रवेश करता है और तीव्र उसका शारीरिक विकास हो जाता है। समझ रहे हो बेटा? तो यदि पेपर में कोई क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा तो आप आराम से लगा लोगे कि शैशवावस्था से लेकर किशोरावस्था तक बालक का जो शारीरिक विकास है वो बढ़ता ही रहता है, ठीक है ना। एक इंपॉर्टेंट बात, अगर हम लंबाई की बात करें तो एक चीज कही जाती है कि 16 वर्ष के पहुंच, तीनों से मिलाकर 16 वर्ष तक पहुंचने पर बालिकाओं की जो लंबाई की ग्रोथ होती है, बढ़ना होता है, वो रुक जाता है, ऐसा मनोवैज्ञानिकों ने माना है। लेकिन किशोरा अवस्था के बाद भी 21 वर्षों तक बालकों की लंबाई क्या होती है, बढ़ती रहती है। ये बात भी किसने कहा? ये बात कही किसने? मनोवैज्ञानिकों ने। लेकिन यहाँ से सिर्फ एक क्वेश्चन बन सकता है बेटा, बस वो बन सकता है कि बालिकाओं की ग्रोथ होना, ग्रोथ होना वही लंबाई में ना कितने वर्ष के बाद रुक जाती है, तब आप कहोगे 16 वर्ष आंसर होगा, ठीक है ना। 16 वर्ष लगाएंगे। जितनी बालिकाएं सुन रही वो भी, जो बालक सुन रहे हैं वो भी। बालिकाएं कह रही होंगी मेरी क्लास को देखने के बाद सर हम तो अभी भी लंबे हो रहे हैं, तो हम ये नहीं कह रहे हैं आप लंबी नहीं हो रही बेटा, लेकिन ये मनोवैज्ञानिकों का एक विचार है, एक कथन है। तो क्वेश्चन में अगर ऐसा आएगा तो आप 16 वर्ष लगाएंगी और जो लड़के देख रहे हैं लगाएंगे, ठीक है ना बेटा। दूसरा आ जाओ, मानसिक विकास, ठीक है ना, समझना बेटा। अभी बच्चा सिर्फ और सिर्फ देख रहा है, बच्चा महसूस कर रहा है, लेकिन बच्चा तर्क नहीं कर सकता है, बच्चा कल्पना नहीं कर सकता है। समझ रहे हो ना बेटा मैं क्या कहना चाह रहा हूं? शैशवा अवस्था का जो मानसिक विकास होता है वो होता तो तीव्र ही है, ऐसा नहीं नहीं होता है। मानसिक विकास का मतलब है कुछ देखकर वो सीखते हैं और कर जाते हैं, जैसे का जैसा देखते हैं मानसिक रूप से सीख जाते हैं, जैसा का जैसा कोई सामने वाला बोलता है वैसे की वैसे उसको प्रतिक्रियाएं दे जाते हैं। समय का कॉन्सेप्ट तैयार करने लगते हैं, वो भी समय का कॉन्सेप्ट इस तरीके से नहीं तैयार करते हैं, समय का कॉन्सेप्ट ऐसे तैयार करते हैं जैसे मैंने कहा अपने प्यारे से शैशवावस्था के भतीजे से, अपनी प्यारी सी बेटी से अगर ये कहा, क्या कहा मैंने कहा बेटा आप एक काम करो, मुझे ये बता दो टाइम कितना हुआ है, तो उसको ये तो नहीं पता है टाइम कितना हुआ, नहीं बता पाएगी, लेकिन वो ये जरूर बता देगी पापा छोटी वाली सुई 3 पर है, 3 के थोड़ा सा बाद में है, और बड़ी वाली सुई 5 पर है, मैं तुरंत जान जाऊंगा तीन बजकर पच्चीस मिनट हुआ है। हुआ ना बेटा? अगर मैं ही आपसे पूछूं छोटी वाली जो सुई है वो 6 से 7 के बीच में है और बड़ी वाली सुई 8 पर है तो कितनी होगी? तो आप तुरंत कह दोगे 6 से 7 में अर्थात 6 बज के, और अगर किस पे बेटा 8 पे है तो 40 मिनट हुआ है। तुरंत आभास बना लोगे। तो कॉन्सेप्ट का निर्माण करने लगता है, लेकिन उसे जानकारी नहीं होती है, ठीक है ना। तर्क, कल्पना, चिंतन, जैसे जैसे बच्चा आगे अवस्थाओं में बढ़ता जाता है, बाल्यावस्था में जाता है, विचार करने लगता है, सोचने लगता है, उसकी समस्या समाधान को दूर करने का प्रयास करता है, समझ रहे हो ना बेटा। लेकिन यही बच्चा जब किशोरावस्था में जाता है, लेकिन जब मानसिक परिपक्वता की बात करते हैं, किशोरावस्था से पहले बाल्यावस्था में जो बात करते हैं बेटा, वो कहीं ना कहीं बच्चे पर थोड़ा सा प्रभाव प्रतिकूल भी दिखाई देता है। क्यों दिखाई देता है? क्योंकि बच्चे कहीं ना कहीं खेलने में मन क्या करते हैं, लगाने लगते हैं, थोड़ा सा ध्यान हटता है, जिसकी वजह से मानसिक विकास में थोड़े समय के लिए कमी देखी जाती है। लेकिन ऐसी कमी सिर्फ और सिर्फ कुछ समय के लिए होती है, फिर बच्चा उसको भी दूर कर कर आगे बढ़ने का प्रयास करता है। तीसरी बात, मानसिक विकास में अगर किशोरावस्था की बात करें बेटा, तो यहाँ पर बच्चा पूर्ण रूप से हर चीजें करने लगता है, समझने लगता है। वो जिस कार्य में जिस कार्य में लीन हो जाता है, चाहे वो समाज का कोई कार्य हो, चाहे वो पढ़ाई का हो, मैं तो यहाँ तक कि एक शब्द यूज करता हूँ, चाहे वो जितना ही खुराफाती टाइप का दिमाग, गांव में कहते हैं ना, खुराफाती लड़का है ये, मतलब हर तरीके की चीज़ों में कहीं ना कहीं अपना कार्य कर देता है, कहीं ना कहीं किसी भी चीज़ को करने में सफल हो जाता है, समझ रहे हो बेटा? तो वो होता है मानसिक विकास। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा ये समझना है, ये नहीं पूछना है कैसे करना है। आपको क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा निम्नलिखित में से किस अवस्था का मानसिक विकास सबसे तीव्र होता है, तब आप कहोगे, आप सीधे सीधे आंसर लगाओगे, अधिकतम की बात कर लेगा तो आप किशोरावस्था को लगाएंगे, 90% की बात करेगा तो चूंकि विकास की बात करता है, बुद्धि की डेवलपमेंट की बात की जाती है, तो बुद्धि शब्द मानसिक विकास के साथ जुड़ेगा तो 90% विकास उसका शैशवावस्था में हो जाता है। लेकिन अगर मानसिक विकास सबसे अधिक तीव्र पूछेगा तो जैसे जैसे उम्र बढ़ती है राइट आंसर कैशोरावस्था लगाएंगे। और यहाँ अगर बुद्धि के साथ भाषा की बात करेगा तो 90% विकास बेटा जो है वो किसमें हो जाता है, शैशवावस्था में हो जाता है। क्लियर बेटा? तो आपका शारीरिक हो गया, मानसिक हो गया। संवेगात्मक विकास समझिएगा। अभी सिर्फ मैं वो चीजें आपको बता रहा हूं जो पेपर में पूछी गई हैं, और मैं आपको वो चीजें जोड़ रहा हूं जो पेपर में पूछी जा सकती हैं, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं संवेगात्मक विकास की। देखो बेटा, बालक ने जन्म लिया और जन्म लेते ही एक संवेग पाया गया, जिस संवेग का नाम था उत्तेजना संवेग। अक्सर लोग कहते हैं कि बच्चा जन्म लेते ही रोने लगता है, लेकिन मैं कहता हूं कि बच्चा रोता नहीं है। मनोवैज्ञानिक कहते हैं बच्चा रोता नहीं है, बच्चा संवेगात्मक रूप से उत्तेजना नामक संवेग की उपस्थिति को दर्शाता है। कभी आंसू से आंसू थोड़ी निकलता। आप सोचो बेटा, 9 माह किसी गर्भ में, जिस किसी अंधेरे में रहना, गर्भकाल में तो वो बच्चा था, किसी 9 माह में हम लोगों को एक कम, बंद कमरे में कर दिया जाए, महसूस कराया जाए, तो 9 माह का तो दूर बेटा 5 से 6 दिन में हालत क्या हो जाती है, खराब हो जाती है। हम डरने लगते हैं, हम भयभीत होने लगते हैं, नहीं होते हैं क्या? ईमानदारी से बोलना, होने लगते हैं ना बेटा। तो ये जो भयभीत होना होता है, जो डर है, इस डर को समाप्त कैसे हो किया जा सकता है, ये सभी संवेगात्मक रूप से अवस्थाओं दर अवस्थाओं में दिखाई देने लगता है। अर्थात सीधे सीधे क्या कहेंगे, जन्म के समय उत्तेजना नामक संवेग पाया जाता है और संवेगों के स्पष्ट और निश्चित रूप से शैशवावस्था में संवेग दिखाई नहीं देते हैं। अर्थात शैशवावस्था की अगर हम बात करें तो एक क्वेश्चन ये बनेगा, जन्म के समय कौन सा संवेग पाया जाता है, आप उत्तेजना संवेग लिखेंगे। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा क्या संवेग स्पष्ट और निश्चित शैशवावस्था में दिखाई देते हैं, तब आप कहोगे बिल्कुल भी नहीं, ठीक है ना। लेकिन कहां से स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, तो आप आंसर दोगे बेटा बाल्यावस्था। जैसे ही बाल्यावस्था में बच्चा पहुंचता है उसके अंदर संवेग स्पष्ट व निश्चित रूप में दिखाई देने लगते हैं। और ये संवेग किसमें दिखाई देते हैं, प्रेम रूप में, क्रोध के रूप में, भय के रूप में, ईर्ष्या के रूप में, द्वेष के रूप में। कहीं ना कहीं समूह में जब बच्चा होता है तब ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं दिखाई देने लगती हैं। लेकिन शैशवावस्था के बच्चों में भय नामक संवेग की उप-, उपस्थिति अर्नेस्ट जोन्स महोदय ने तीसरे वर्ष में भी बताई है। उस बात को अपने दिमाग में आप बैठाए रखिएगा। क्या कहा अर्नेस्ट जोन्स महोदय ने? उन्होंने कहा 2 वर्ष के बालक को सांप से डर नहीं लगता, लेकिन जैसे ही बालक तीसरे वर्ष में प्रवेश करता है उसमें भय नामक संवेग आ जाता है। इस वजह से वो सांप से, अंधेरे से और जानवरों से क्या करता है बेटा, डरने लगता है। और सीधे सीधे आप आंसर क्या करोगे, शैशवावस्था में ये बात अर्नेस्ट जोन्स ने कही है। बाल्यावस्था में मैंने आपको बता ही दिया है, और किशोरावस्था में तो पूर्ण रूप से चारों ओर से घिर जाता है, घिर जाता है ना, संवेगात्मक रूप से घिरता है। क्रोध, अत्यधिक क्रोध में पहुंच जाता है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है किशोरावस्था से, UPTET में क्वेश्चन पूछा गया संवेगात्मक विकास से, बालक मानसिक ऊंचाइयों को छूने के लिए, ठीक है ना, बालक मानसिक ऊंचाइयों को छूने के लिए प्रयत्नरत रहता है। क्यों? क्योंकि वो संवेगात्मक रूप से जो घिरा रहता है वो अपने कार्यों को तुरंत का तुरंत करने का प्रयास करता है। तो इस तरीके के क्वेश्चन बहुत सारे पेपर में पूछे गए हैं, इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, लेकिन मैंने आपको सिर्फ अभी हल्का हल्का बताने का प्रयास किया है। भारी भारी जानने के लिए भारी भारी क्लास में आना होगा, जो हम आपके सामने जरूर लाएंगे। लेकिन इन क्लासों का असर आप पर कितना पड़ रहा है, आप छोटी छोटी बातों से कितना सीख पा रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि मैंने आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ वो थॉट्स के रूप में चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ जो सिर्फ और सिर्फ पूछी जा सकती हैं। इसमें बहुत कुछ है बेटा। अगर शैशवावस्था के शारीरिक विकास को पढ़ेंगे तो बहुत समय लगेगा, मानसिक विकास को पढ़ेंगे बहुत समय लगेगा, किशोरावस्था के बारे में संवेगात्मक विकास में या बाल्यावस्था या शैशवावस्था के बारे में पढ़ेंगे तो समय लगेगा, और उस समय को भी हम आपको देंगे। लेकिन अभी हम चाहते हैं आप छोटे छोटे पॉइंट बनाओ और देखो क्या ये चीज़ों से आप दूसरी चीज़ों को जोड़ पा रहे हो कि नहीं जोड़ पा रहे हो, और अगर जोड़ पा रहे हो तो वही बेटा क्या है, शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक विकास है। उदाहरण के तौर पे मैं तीनों चीज़ें आप पर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, अपने आप पर बताने का प्रयास कर रहा हूँ। जैसे मैं खड़ा हूँ, मैं शारीरिक रूप से फिट हूँ, मानसिक रूप से परिपक्वता है और संवेगात्मक रूप से किसी अन्य तरह की चीज़ों को मैं नहीं जोड़ पा रहा हूँ। यदि ये में से कोई एक तरीका मुझे कहीं ना कहीं मेरे ऊपर प्रभाव डालता तो मैं जो शिक्षण कार्य कर रहा हूं, ये शिक्षण कार्य आपको बिल्कुल भी समझ में ना आता और आपको ये दिखाई दे रहा होता कि सर कहीं ना कहीं संवेगात्मक रूप से उनका ध्यान कहीं अलग है, मानसिक रूप से वो परिपक्व नहीं लग रहे हैं, शारीरिक रूप से वो फिट नहीं लग रहे हैं। तो ये सब प्रभाव जो दिखाई देता है वो बालक का कहीं ना कहीं उसके चेहरे के माध्यम से दिखाई दे जाता है। ऐसा नहीं है हम सामने खड़े हैं और हम एकदम अच्छे से हंस के खिलखिला कर पढ़ा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हमारा संवेगात्मक रूप बहुत अच्छा हो, लेकिन हाँ हम पढ़ा रहे हैं, एक्सप्लेन अच्छा कर रहे हैं, हम चीज़ों को जोड़ पा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है मेरे ऊपर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं होगा। और आप लोग भी ये बात मानते होंगे, जब आप किसी कार्य को करते होंगे और आप किसी भी तरीके का कोई प्रभाव आपके ऊपर दिखाई देता होगा तो आप बहुत अच्छे से उस कार्य को नहीं कर पाते होंगे। मानते हो कि नहीं मानते हो बेटा, बताओ?
ईमानदारी से मानते हो ना? तो मैंने आपको शारीरिक विकास बताया, मैंने आपको मानसिक विकास बताया और मैंने आपको संवेगात्मक विकास बताया। कहीं से किसी भी प्रकार से कोई भी समस्या लगेगी बेटा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। हाँ, अगर मन में ये हो सर कि और डिटेल में जानना है और डिटेल में समझना है, तब भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। मैं प्रॉमिस करता हूँ, मैं शारीरिक विकास से वो सारे स्टेटमेंट हेडिंग वाइज जो हम लोग डीएलएड में लिखते थे, उसके बाद स्टार करते थे, वैसा सिखा दूंगा, लेकिन वैसा पेपर में नहीं पूछा जाएगा। यदि आप कहोगे नहीं सर समझा दीजिए शैशवावस्था को और अच्छे से और ज़्यादा अच्छे तरीके से, मेरा प्रॉमिस है आपसे, प्रॉमिस मैं बहुत करता हूँ और जो करता हूँ वो पूरा कर देता हूँ, ठीक है ना बेटा। तो कोई भी क्वेश्चन किसी भी तरीके का आप पूछना चाहते हैं तो हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके साथ हैं, ठीक है ना बेटा। एक लास्ट बार सुन लेना, चाहे शारीरिक विकास हो, चाहे मानसिक विकास हो, चाहे संवेगात्मक विकास हो, अवस्थाओं दर अवस्थाओं में चीजों को समझाने के लिए इससे अच्छा कोई भी तरीका नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो बेटा, मैकडूगल महोदय के जो चौदह संवेग हैं, उन संवेगों को जब भी मैं आगे पढ़ाऊंगा, उन संवेगों को अगर आप लोगों ने याद कर लिया, क्योंकि कहा जाता है बच्चों को शैशवावस्था में उसके मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार से देखा जाता है, बाल्यावस्था के बच्चे को भी देखा जाता है, किशोरावस्था के भी बच्चे को देखा जाता है। मैं अक्सर कहता हूं किसी बच-, किसी भी व्यक्ति से आप बात करिए और वो आपके बारे में अच्छा फील नहीं कर रहा होगा, अंदर ही अंदर आपके अंदर आपके बारे में कोई भ्रम बना के रखा होगा, वो स्पष्ट तौर पर उसके चेहरे पर दिखाई देगा। और यदि वो चेहरे पर दिखाई देता है तो वो बालक के पक्ष को, बालक के तरीके को निर्धारित नहीं करता है, ये सामने वाले जिसके चेहरे पर ये दिख रहा है वो दिखाई देता है। कहते हैं ना, किताबें बहुत सी पढ़ी होंगी तुमने मगर कोई चेहरा, अब मुझे गाने वाने नहीं याद है, बट मेरे कहने का जो मतलब है वो आप समझ रहे होंगे, ठीक है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद जुड़े रहने के लिए, और बहुत बहुत धन्यवाद आपका लगातार मेरी क्लासों में एक्टिव रहने के लिए। ऐसे ही बने रहो, ऐसे ही लगे रहो, और जहाँ ज़रूरत पड़ेगी मुझसे पूछते रहो, ठीक है ना। और हाँ, यदि आप और अच्छे से पढ़ना चाहते हैं और अच्छे से जानना चाहते हैं साइकोलॉजी को और डीपली पढ़ना चाहते हैं, तो नीचे दिए गए नंबरों में से किसी भी नंबर पे फ़ोन करके आप संपर्क कर सकते हैं, साइकोलॉजी के चीज़ों को जान सकते हैं, पहचान सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको बताते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत।